मैं Teachmint पर ऑनलाइन क्लासेस क्यों लेती हूँ? <laughs> भला क्यों ना लूँ? ये इंडिया का एक लौता प्लेटफॉर्म है जो 100% फ्री है, बिना किसी लिमिट के। और नई शुरुआत करने के लिए इससे बेहतर और क्या होगा? बस एक स्मार्टफोन चाहिए और सुहानी शर्मा की ऑल इंडिया इंग्लिश क्लासेस हो गई शुरू। इसीलिए तो कहते हैं कि Teachmint पर टीचिंग आसान है। तो आज ही डाउनलोड करें Teachmint, इंडिया का number 1 teaching app.
Hello everyone, welcome to my YouTube channel. आप सभी का स्वागत है हमारे आज के इस वीडियो में। और फ्रेंड्स, आज का जो वीडियो है स्पेशली मैं उन सब्सक्राइबर के लिए बना रहा हूं जिन्होंने शुरू से लेकर अभी तक मुझे सपोर्ट किया है। देखिए, मेरा दूसरा चैनल भी है मेरे साथ, वहां पर भी बहुत सारे सब्सक्राइबर जुड़े हुए हैं और इस वाले चैनल पर भी जिन लोगों ने स्टार्टिंग से लेकर अब तक मुझे सपोर्ट किया है तो उन सभी के लिए वीडियो मैं बना रहा हूँ। देखिए, आप लोगों को पता है कुछ दिन पहले मैंने एक वीडियो बनाया था जिसमें मैंने मेल के स्क्रीनशॉट आपको दिखाए थे और उसमें कहीं ना कहीं ये चीज़ें बहुत हद तक क्लियर हो रही थी कि ये जो स्क्रीनशॉट है मेल के या फिर ये जो शेड्यूल इसमें बताया जा रहा है ये Group d के लिए है। ठीक है, देखिए सारी चीज़ें संभावनाओं के आधार पर होती हैं। मैंने संभावनाओं के आधार पर ही आपको वहाँ भी जो है सारी चीज़ें बताई थी, लेकिन उस वीडियो पर बहुत ज़्यादा क्रिटिसिज्म हुआ है और वो चीज़ें सच नहीं हुई है। ठीक है, ये बात मैं मानता हूँ कि जो उसमें मैंने बताया था वो पूरी तरह से सच नहीं हुआ है। सबसे पहले तो मैं आपको बताता हूँ, देखिए दो तरह के यूट्यूबर होते हैं। एक यूट्यूबर वो होता है जो जानबूझकर फेक चीज़ों को क्रिएट करता है, ठीक है, व्यूज़ पाने के लिए, पैसा कमाने के लिए। ठीक है, वो कौन होते हैं? जो एक फुल टाइम यूट्यूबर होते हैं, जो पूरी तरह से यूट्यूब पर डिपेंड होते हैं। एक दूसरा यूट्यूबर होता है, जैसे मैं हूँ यहाँ पर, मैं पूरी तरह से यूट्यूब पर डिपेंड नहीं हूँ, ठीक है, ना ही मैं फुल टाइम यूट्यूबर हूँ, ठीक है, पार्ट टाइम मैं इसको करता हूँ, पार्ट टाइम मैं आप लोगों के लिए वीडियोस बनाता हूँ, मैं भी आपकी तरह एक स्टूडेंट ही हूँ। ठीक है, तो यहाँ पर कई बार क्या होता है, कुछ चीज़ें ऐसी हो जाती हैं जो हमें सही लगती हैं लेकिन वो सही साबित नहीं हो पाती हैं। तो कहीं ना कहीं आप लोग यहाँ पर समझ रहे होंगे कि मेरा इंटेंशन ये नहीं था उस वीडियो को बनाने का कि मैं आपको भ्रमित करूँ, आप लोगों को गलत इन्फॉर्मेशन दूँ या जो है गलत इन्फॉर्मेशन देकर मैं व्यूज़ लूँ। जो लोग स्टार्टिंग से मेरे साथ जुड़े हुए हैं उनको पता होगा कि मेरे जो वीडियोज़ होते हैं वो बिल्कुल नीट एंड क्लीन होते हैं, कुछ भी उसमें ऐसा नहीं होता है, स्ट्रेटेजी वगैरह जो भी मैं बनाता हूँ, ठीक है, स्टूडेंट की हेल्प करने के लिए बनाता हूँ, व्यूज़ के लिए मैं ये काम नहीं करता हूँ, ना ही मैं यूट्यूब पर पूरी तरह से डिपेंड हूँ, मेरे अर्निंग का सोर्स यूट्यूब नहीं है, ये बात मैं आपको बता दूँ। तो वो वीडियो मैंने बनाया था, कहीं ना कहीं देखिए जिसने मुझे स्क्रीनशॉट भेजा था उसने मुझे पूरी तरह से अश्योर की थी ये बात कि पूरी तरह से यहाँ पर सही है, और उसमें देखने से भी यही लग रहा था कि सारी चीज़ें यहाँ पर जो है Group d के फेवर में जा रही थी। ऐसा देखने से लग रहा था कि Group d के लिए ही ये मेल वगैरह किए गए हैं, ठीक है, लेकिन वो चीज़ें सच नहीं हुई हैं। आज तेरह तारीख हो चुकी है, अब तक कोई नोटिस नहीं आया। तो यहाँ पर देखिए वो चीज़ें गलत साबित हुई हैं, तो उसके लिए मैं बिल्कुल आपसे अपने दिल से जो है माफ़ी मांगता हूँ, क्योंकि मुझे खुद भी वो चीज़ें यहाँ पर गिल्ट फील करा रही हैं। मुझे ऐसा लग रहा है कि मैंने अपने उन सब्सक्राइबर के साथ धोखा किया है जो यहाँ पर पूरी तरह से सपोर्ट करते हैं। ठीक है, तो पूरी तरह से मैं आपको जो है दिल से माफ़ी मांगता हूँ कि वो वीडियो मैंने बनाया था। हालांकि देखिए मेरे बाद काफ़ी लोगों ने उस वीडियो को जो है बनाया है, मुझसे ज़्यादा व्यूज़ पाए हैं, मुझसे ज़्यादा अर्निंग उन्होंने की है। देखना यह है कि अब मेरे बाद क्या वो भी माफ़ी मांगते हैं क्योंकि देखिए कुछ चीज़ें वहाँ पर एन एस सी I T की जो चीज़ें निकल कर आई थी वो कुछ हद तक सही थी, ठीक है। अभी तक सभी को ये लगता था कि टी सी एस एग्जाम कराएगा, ठीक है, वो चीज़ थोड़ा सा यहाँ पर क्लियर हुई थी कि ये चीज़ फाइनल नहीं है कि टी सी एस कराएगा या एन एस सी I T कराएगा, तो उसके लिए मैं यहाँ पर नहीं बोल रहा हूँ, लेकिन जो एग्जाम डेट्स वगैरह उसमें बताई थी उसके लिए मैं आपसे माफ़ी मांगता हूँ, ठीक है। अब बात करते हैं कि बाकी जो यूट्यूबर हैं जिन्होंने उस पर वीडियोज़ बनाए हैं, अर्निंग की है, क्या वो माफ़ी मांगते हैं या नहीं मांगते हैं, वो उनकी सोच है, ठीक है। मैंने जो गलती की थी क्योंकि मेरी तरफ से वो वीडियो स्टार्ट हुआ था, मेरे बाद ही बाकी लोगों ने वीडियो बनाया था। अब मैं आपको एक और चीज़ बताता हूँ, देखिए एवरीडे न्यूज़ चैनल ने कुछ ऑडियोज़ वहाँ पर वायरल किए थे, आप लोगों को पता है, और बाद में उस बंदे ने पूरी तरह से वहाँ पर प्रूफ भी दिखाए थे कि वो फेक नहीं थे और रियल नंबर्स वगैरह सब कुछ मैच करा दिया था। लेकिन फिर भी क्या हुआ था, देखिए वहाँ पर वो चीज़ें गलत साबित हुई थी। तो वहाँ पर आपने क्या देखा था कि इंटेंशन गलत नहीं थे, वीडियो बनाने का इंटेंशन गलत नहीं था, ठीक है। अपनी तरफ से जो है यूट्यूबर जो काम करते हैं इस तरह के, जैसे मैंने वीडियो बनाया था तो मेरा भी इंटेंशन गलत नहीं था, मैं आपको भ्रमित नहीं करना चाहता था। मैंने अपनी तरफ से इन्फॉर्मेशन कलेक्ट की, उसको जो है वेरीफाई किया, तब मैंने वीडियो बनाया था। लेकिन देखिए आप ही के द्वारा वो चीज़ें भेजी जाती हैं, आप में से कोई सब्सक्राइबर था जिसने वो सारी चीज़ें मुझे दी थी और पूरी तरह से मुझे अश्योर किया था कि ये चीज़ें पूरी तरह से सही है। मैंने भी एनालाइज़ किया, मुझे भी सही लगा। हालांकि उस वीडियो में मैंने इतना ज़्यादा प्रेशराइज करके ये बात नहीं बोली है कि आपकी जो एग्जाम डेट्स हैं, मैंने भी संभावना के आधार पर बताई जैसे बाकी यूट्यूबर बताते हैं। लेकिन क्योंकि वो वीडियो मेरी तरफ से स्टार्ट हुआ था, सबसे पहले वीडियो मैंने बनाया था, इसलिए सभी लोग मुझे उसके लिए ब्लेम कर रहे हैं, इसलिए यहाँ पर मैं आप लोगों से सॉरी बोलने के लिए आया हूँ और पूरी तरह से उस चीज़ के लिए मुझे यहाँ पर खेद है। आप लोगों से मैं जो है दिल से सॉरी बोलता हूँ कि मैंने आपको जो है गलत इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड की। हालांकि आप लोगों ने देखा होगा उसके बाद मैंने कोई भी वीडियो नहीं बनाया है, ना ही किसी पेपर कटिंग पर, ना एग्जाम डेट्स पर। अभी भी मेरे पास न्यूज़ आ रही है कि एक हफ्ते के अंदर आपका शेड्यूल आने वाला है, कुछ मेरे पास प्रूफ भी आए हैं, लेकिन मैं वीडियो नहीं बनाऊंगा जब तक कोई ऑफिशियल अपडेट नहीं आता है। तो बाकी यहाँ पर देखिए जो लोग सपोर्ट करते हैं वो समझ गए होंगे कि मेरा यहाँ पर ये बोलने का इंटेंशन क्या है, इस बात का क्या मतलब है। आप लोग सपोर्ट करते रहिए, ठीक है। मेरा कोई भी इंटेंशन नहीं था कि मैं आपको गलत इन्फॉर्मेशन दूं। कई बार आप जो है सही चीज़ें करते हैं लेकिन फिर भी वो गलत डायरेक्शन में चली जाती हैं, तो अगर ऐसा होता है तो इसमें सॉरी बोलने में मुझे नहीं लगता है कि कोई प्रॉब्लम है, ठीक है। मैंने गलती की है तो मैं आप लोगों से सॉरी बोलता हूँ। बाकी आप लोग सपोर्ट करेंगे, मैं अच्छे से जानता हूँ जो लोग स्टार्टिंग से सपोर्ट करते हैं वो आगे भी सपोर्ट करते रहेंगे, ठीक है। बाकी फ्यूचर में मैं इस चीज़ का पूरा ध्यान रखूंगा कि कोई भी आपको ऐसी न्यूज़ ना दूं जो यहाँ पर पूरी तरह से रियल ना हो, ऑफिशियल ना हो। जो भी चीज़ें आपको अब मेरे चैनल पर मिलेंगी पूरी तरह से ऑफिशियल मिलेंगी। बाकी आप लोग मेरे वीडियोस देखते हैं, ठीक है, और जिन लोगों को क्रिटिसाइज़ करना है वो करेंगे, वो अच्छी वीडियोस पर भी करेंगे, गलत वीडियोस पर भी करेंगे। बाकी मैंने आपको सारी चीज़ें क्लियर कर दी हैं, आप लोग समझदार हैं, आप लोगों को पता है कि सपोर्ट करना है और बाकी आप लोग सपोर्ट करते रहिए। All right guys, thanks for watching this video.